Hey everyone, welcome to Story Bee. तो आज हम एक ऐसी ब्यूटीफुल लड़की के बारे में बात करेंगे जिसने अपने हस्बैंड को प्लीज करने के चक्कर में ना खुद के लुक्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। ये लेडी का नाम है jocelyn wildenstein. Jocelyn हमेशा से ऐसी नहीं रही है। 1978 में जब उसकी शादी हुई थी तब वो कुछ इस तरह दिखती थी। She was a lovely young woman. Jocelyn Perrissat एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती। 1940 में वो स्विट्जरलैंड में बॉर्न हुई थी। जब वो 17 साल की हुई तब स्विस सिरिल नाम के एक आदमी को वो मिली जो एक प्रोड्यूसर था। यहाँ से इन अ वे उसका सर्कल चेंज हुआ। वो अपर क्लास लोगों के साथ उठने बैठने लगी। स्विस सिरिल को कई सालों तक उसने डेट किया, बट बाद में जब उसका ब्रेकअप हुआ तब वो पेरिस में शिफ्ट हो गई। एंड उसी फेज के दौरान वो ALEC WILDENSTEIN से मिली। ALEC एक वेल्दी फैमिली से बिलोंग करता, वो एक आर्ट डीलर था एंड एक बिलियनियर भी। ALEC को Jocelyn काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। दोनों डेट्स पे जाने लगे and eventually they fell in love. फिर 1978 के साल में जब दोनों 38 इयर्स के थे ना, तब उन्होंने शादी करने का डिसीजन लिया। दोनों को दो बच्चे हुए, पर शादी के बाद Jocelyn इनसिक्योर होने लगी। वो 40 इयर्स की हो गई थी एंड एजिंग एक नेचुरल प्रोसेस है, बट उसे वो रिंकल्स एंड फाइन लाइंस नहीं चाहिए था। She knew कि उसका हस्बैंड इमेंसली रिच है, तो कई यंग गर्ल्स उसके साथ फ्लर्ट वगैरह करती है एंड इसी वजह से वो खुद को यंग दिखाने के चक्कर में बोटॉक्स यूज करने लगी। देखते ही देखते फेस लिफ्ट, आईब्रो लिफ्ट जैसे प्रोसीजर्स भी उसने कराए। Jocelyn के हस्बैंड को Jocelyn की आदत के बारे में तब मालूम पड़ा जब Jocelyn ने उसके पति को ये बोला दैट उसके भी रिंकल्स दिखाई दे रहे हैं एंड उसे भी उसके साथ आना चाहिए एंड फेस लिफ्ट करा लेना चाहिए। ALEC जो उसका पति था ना, वो मान गया प्रोसीजर के लिए एंड जब वो उसकी वाइफ Jocelyn के साथ क्लिनिक गया तभी सॉ कि उसकी वाइफ और क्या क्या प्रोसीजर्स कराती है। इन अ वे वो एडिक्ट होते जा रही थी ये सबसे एंड अभी उसके पास पैसा भी आ गया था। ALEC से शादी करने की वजह से वो भी एक बिलियनर बन चुकी थी। कहीं ना कहीं ये अपर क्लास लाइफस्टाइल में फिट इन होने के चक्कर में she was pushing all the boundaries और ब्यूटीफुल उसे दिखना था, यंग स्किन उसे चाहिए था, तो ये सब ऑब्सेशन के पीछे वो इंसेन होते जा रही थी। और जो ऐसे रिच लेडीज का एलीट ग्रुप होता है ना, उनके बीच में एक अनसेट कंपटीशन रहता है कि कौन ज़्यादा ब्यूटीफुल दिख रहा है, किसका बैग सबसे ज़्यादा महंगा है, कौन कौन सी गाड़ी में घूमता है। तो ये रेस में Jocelyn भी फंस चुकी थी। महीने में वो काफ़ी ज़्यादा खर्चा कर देती कॉस्मेटिक प्रोसीजर के पीछे। ऑन एन एवरेज ये फैमिली का मंथली एक्सपेंस 1 मिलियन से भी ज़्यादा होता था। ये बात भी बाहर आई कि कहीं ना कहीं ALEC खुद Jocelyn को फोर्स करता था कि वो कॉस्मेटिक प्रोसीजर कराए। उसे ये पता चल चुका था कि Jocelyn अपने लुक्स को लेके इनसिक्योर है, तो वो इस इनसिक्योरिटी को यूज़ करता। वो अपनी वाइफ को बोलता कि वो यंग इतनी नहीं दिख रही तो उसे बोटॉक्स करा लेना चाहिए, और ऐसे कमेंट से Jocelyn काफ़ी अफेक्ट हो जाती। ऑल्सो Jocelyn के मन में जो एक डर हमेशा बना रहता ना कि ALEX उस पर चीट कर देगा और एक दिन उसे छोड़ देगा, शादी के कुछ साल बाद ये डर Jocelyn का सच भी हुआ। एक दिन Jocelyn जब घर आई थी तब उसने अपने हस्बैंड को उनके ही बेडरूम में एक 19 इयर्स ओल्ड रशियन मॉडल के साथ पकड़ लिया, जिसके बाद Jocelyn काफ़ी गुस्सा हुई एंड वो ALEC के साथ झगड़ने लगी। एंड ये भी कहा गया कि ALEC ने Jocelyn को एक बंदूक यूज़ करके डराया। ये इंसिडेंट्स के बाद Jocelyn ने ALEC के अगेंस्ट कंप्लेंट फाइल किया and ALEC was arrested. Later ये कपल ने डिवोर्स लेने का डिसीजन लिया। ALEC एक काफ़ी पावरफुल आदमी था, उसने सारे टैक्टिक्स अपनाए Jocelyn को डराने के एंड इवन उसके इनसिक्योरिटीज के बारे में उसे पता था, तो उसके ही अगेंस्ट वो उसे यूज करने के लिए देखता। कोर्ट प्रोसीडिंग्स के दौरान Jocelyn के कॉस्मेटिक ऑब्सेशन पे भी सवाल उठाए गए।
ALEC के लॉयर्स ने ये बोला कि एलिमनी का जो भी पैसा मिलेगा जॉसलिन को वो खुद के क्लिनिक अपॉइंटमेंट्स में खर्च कर देगी, इसलिए ज़्यादा एलिमनी का पैसा उसे नहीं मिलना चाहिए। जिसके बाद कोर्ट ने यह डिसीजन लिया कि जॉसलिन को जो भी एलिमनी का पैसा मिलेगा ना वो खुद के कॉस्मेटिक प्रोसीजर पे यूज़ नहीं कर सकती। दो ALEC ने बहुत कोशिश की कि उसे ज़्यादा पैसा जॉसलिन को ना देना पड़े, पर एंड में 1999 के साल में जब ये कपल का डिवोर्स हुआ तब ये डिसीजन लिया गया कि 2.5 बिलियन डॉलर्स जॉसलिन को ALEC देगा एंड अगले 13 इयर्स तक हर साल 100 मिलियन डॉलर्स भी देगा। इन टोटल जॉसलिन को 3.8 बिलियन डॉलर्स मिलने वाले थे। ये एक हाई प्रोफाइल डिवोर्स केस था एंड जॉसलिन इस डिवोर्स के बाद काफ़ी अमीर हुई। 21 इयर्स का ये मैरिज था एंड ऑफकोर्स जॉसलिन ये रिश्ता कभी ख़त्म नहीं करती अगर वो उसके हस्बैंड को चीट करते हुए पकड़ती नहीं तो। जॉसलिन जो अपने लुक्स को लेके पहले इनसिक्योर थी, उसकी इनसिक्योरिटी और भी ज़्यादा बढ़ने लगी बिकॉज अभी ये डिवोर्स की वजह से उसके बारे में न्यूज़पेपर, टीवी सब जगह बात हो रहा था एंड और भी ज़्यादा वो अपने लुक्स को लेके कॉन्शियस होने लगी। Face lift, eyebrow lift, nose surgery, lip surgery, ये सब इतना जॉसलिन ने करा लिया था ना कि उसके फीचर्स एक कैट की तरह दिखने लग गए थे। हेंस उसे कैट वुमन ये नाम से भी लोग बुलाने लगे। उसने अपने लिप्स पे भी कई एक्सपेरिमेंट किए। आज के वक्त में उसके लिप्स काफ़ी ज़्यादा स्वोलन है। देखते ही देखते वो ईयर्स ऑफ बोटॉक्स का यूसेज जॉसलिन के फेस पे दिखने लग गया। उसका फेस एज इफ मेल्ट हो रहा था ना, वैसे ड्रिप करने लग गया, जिसको ठीक करने के चक्कर में वो और भी ज़्यादा ब्यूटिफिकेशन के प्रोसेस में फंसती गई। ALEC को छोड़ने के बाद उसने कुछ और भी लोगों को डेट किया, पर जब भी वो किसी लड़की को डेट कर रही होती उसका एंजाइटी वापस किक इन होता, जहाँ पे वो खुद को सुंदर बनाने की कोशिश में लग जाती। स्विस की वो एक हाई एंड सोशलाइट बन चुकी थी। She was a billionaire. Still जो उसे चाहिए था एक परफेक्ट यंग लुकिंग स्किन, वो उसे नहीं मिल रहा था। एंड अभी उसके पास इतना पैसा भी था कि कुछ भी प्रोसीजर वो आराम से अफोर्ड कर पाती। इवन दो ये बोला गया था कि एलिमनी का पैसा वो यूज़ नहीं कर सकती कॉस्मेटिक प्रोसीजर पे, बट ऑलरेडी जो उसने इनहेरिट किया था ना डिवोर्स के बाद, वो पैसा वो यूज़ कर रही थी। जॉसलिन का जो एक्स हस्बैंड ALEC था ना, उसने डिवोर्स के एक साल के बाद ईयर 2000 में ही दूसरी शादी भी कर ली। देन 2008 में 67 ईयर्स की एज में ही पास्ड अवे। ALEC के जाने के बाद वो जो एलिमनी का पैसा 13 ईयर्स तक जॉसलिन को मिलने वाला था वो रुक गया, पर जॉसलिन को एक एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल की आदत हो गई थी। उसके खर्चे एवरी ईयर बढ़ते जा रहे थे, जिस वजह से 2018 के साल में उसने बैंक्रप्सी के लिए भी फाइल किया। इवन दो तब भी वो एक बिलियनर थी, स्टिल she did that. आज के वक्त में जॉसलिन 82 इयर्स की हो चुकी है, still she is addicted to beautification process. पहले के जॉसलिन और अभी के जॉसलिन में हार्डली कोई रिजेम्बलेंस आपको देखने मिलेगा। कहीं ना कहीं उसका जो रिश्ता था उसके पति के साथ वो इमोशनली अब्यूसिव था। उसके पति ने उसे मैनिपुलेट किया एंड उसके लुक्स को लेके और भी ज्यादा उसे इनसिक्योर कराया। उसके मन में उसने ये डाला that she is not beautiful, she needs to change her features, otherwise she won't be good enough. And Jocelyn भी इस रिच लोगों के बीच में फिट इन होने के चक्कर में ये सब करती गई एंड अब उसे ये सब की आदत लग गई है। आज भी शी हैजंट स्टॉप्ड। डॉक्टर्स ने उसे एडवाइस किया है कई बार कि वो रुक जाए और कुछ ना कराए उसके फेस के साथ, बट वो रुकी नहीं है। इफ यू सी, उसने अपने नोज पे इतने ज़्यादा प्रोसीजर्स किए हैं कि उसका नोज ब्रिज ऑलमोस्ट कोलैप्स हो गया है। बट ये पेन एंड चेंज का एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है जिसमें जॉसलिन फंस चुकी है। So yeah, that's it for this video. Do let me know कि जॉसलिन की ये कहानी के बारे में आपका क्या कहना है। And if you want you can follow us on Instagram, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.